ज्योतिष के अनुसार क्या मंगल आक्रामकता और क्रोध के लिए जिम्मेदार है? यदि हाँ, तो इस विश्वास के पीछे क्या कारण है? वैदिक ज्योतिष में मंगल को अक्सर आक्रामकता, क्रोध और मुखरता से जोड़ा जाता है। यह मंगल ग्रह होने से उपजा है जो ऊर्जा, प्रेरणा और क्रिया को नियंत्रित करता है। इसका उग्र स्वभाव कच्ची, मौलिक शक्ति का प्रतिनिधित्व करता है जो व्यक्तियों को कार्य करने, लड़ने और प्रतिस्पर्धा करने के लिए प्रेरित करता है। मंगल योद्धा आदर्श से जुड़ा हुआ है, जो साहस, प्रभुत्व और आत्मरक्षा का प्रतीक है। जब मंगल जन्म कुंडली में अच्छी स्थिति में होता है, तो यह इन गुणों को सकारात्मक रूप से प्रसारित कर सकता है, जिससे व्यक्ति को दृढ़ संकल्प, नेतृत्व और कठिन परिस्थितियों में कार्रवाई करने की क्षमता मिलती है। हालांकि, यदि मंगल पीड़ित या कमजोर है, तो यह अधीरता, आवेगी व्यवहार और अनियंत्रित क्रोध के रूप में प्रकट हो सकता है। मंगल और क्रोध के बीच संबंध विशेष रूप से तब स्पष्ट होता है जब मंगल चंद्रमा या लग्न को प्रभावित करता है, जिससे भावनात्मक प्रतिक्रियाएं और आक्रामक प्रवृत्तियां तीव्र होती हैं। अपनी कुंडली में मंगल की स्थिति को समझने से इन ऊर्जाओं को संतुलित करने में मदद मिल सकती है, जिससे विनाशकारी आक्रामकता के बिना मुखरता की अनुमति मिलती है। अधिक जानकारी के लिए कृपया हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की सदस्यता लें।